Hello friends, welcome to seekhsha. कैसे हैं आप सब? I hope सभी लोग अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, ये है हमारी one concept a day series. जो लोग पहली बार वीडियो के साथ जुड़ रहे हैं उनको मैं ये बता दूं कि हम यहाँ पर एक वीडियो में एक कंसेप्ट को डिस्कस करने की कोशिश करते हैं, ठीक है। जो भी न्यूज़ में रहा हो, न्यूज़ एनालिसिस नहीं है ये, या किसी हम न्यूज़ को एनालाइज नहीं कर रहे। बेसिक आइडिया ये है कि जो भी कंसेप्ट न्यूज़ में चल रहे हैं या जो खबर आई है उससे रिलेटेड कोई भी अगर कंसेप्ट है उसको हम पढ़ें, वो आपके वेरियस एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट होगा। U P S C civil services के लिए, स्टेट सर्विसेज के लिए, बोथ prelims एंड मेंस से रिलेटेड कंसेप्ट यहाँ पर आएंगे। कुछ टॉपिक्स ऐसे होंगे जिसमें सिर्फ prelims की डिस्कशन होगी, कुछ ऐसे होंगे जो मेंस के लिए भी इंपॉर्टेंट होंगे। और बाकी के जो पेपर हैं आपके, चाहे वो एस एस सी के या जिनमें भी जनरल स्टडीज़ पूछी जाती है, उनमें भी आपको ये नॉलेजेबल काफ़ी वीडियोज़ रहेंगी। तो आज जो इस पर्टिकुलर वीडियो में हम कंसेप्ट डिस्कस करने जा रहे हैं बच्चों, वो खबर है मॉरिशियस में ऑयल स्पिल हो गया एक, ठीक है। कहाँ पर ऑयल स्पिल हो गया? मॉरिशियस में, ठीक है। अब जो ये मॉरिशियस में ऑयल स्पिल हुआ, ये एक जापानीज शिप थी एम बी एम वी वाकाशियो, ये ऑयल लेकर जा रही थी और कुछ एक हज़ार टन जो ऑयल है वो शिप के एक कोरल रीफ के साथ टकराने की वजह से इंडियन ओशन में स्पिल हो गया, जो एक मेजर कंसर्न बना हुआ था पिछले कुछ दिनों में। और मॉरिशियस ने इसी वजह से नेशनल इमरजेंसी भी वहाँ पर डिक्लेयर की थी। हालांकि पिछले कुछ दिनों में मॉरिशियस का ये कहना है कि सिचुएशन को कंट्रोल कर लिया गया है और अब जो है खतरे की बात वहाँ पर नहीं है, ठीक है। लेकिन फिर भी हम अब ऑयल स्पिल से रिलेटेड कंसेप्ट देखेंगे। तो आज का हमारा जो वीडियो होगा उसमें हम बेसिकली टारगेट क्या करेंगे, टारगेट देख लेते हैं हमारा क्या रहेगा। तो टारगेट में बच्चों सबसे पहले एक सेकंड का समय मुझे दीजिएगा। तो टारगेट में सबसे पहले तो हम न्यूज़ के बारे में ही देखेंगे कि किस वजह से हमने कंसेप्ट पढ़ना है, क्या न्यूज़ थी। उसके बाद हम देखेंगे कि क्या कारण है कि दुनिया में ऑयल पोल्यूशन जो है वो बढ़ता जा रहा है। Oil pollution in marine environment और इन वाटर एनवायरनमेंट जो है बढ़ता जा रहा है, क्या कारण है, ठीक है। फिर हम ये देखेंगे कि ऑयल स्पिल्स तो बहुत होते हैं, पर ऑयल स्पिल की कॉन्सिक्वेंसेस जो हैं, यानी कि जो उसका इफेक्ट है एनवायरनमेंट के ऊपर, वो वेरी करता है एक ऑयल स्पिल से दूसरे ऑयल स्पिल तक। तो क्या रीजंस है कि ये वेरिएंस आपको देखने को मिलती है, ऑयल स्पिल्स के इफेक्ट क्या होते हैं, इंडिया की क्या प्रिपेयर्डनेस है ऑयल स्पिल्स को लेकर के। ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था दो हज़ार सतारह में, जब चेन्नई के पास जो है आपका एक ऑयल स्पिल हुआ था, उस समय में बहुत ज़्यादा ये चीज़ न्यूज़ में थी, तो इसको भी डिस्कस करेंगे। इंडिया का जो national oil spill disaster contingency plan है इसको डिस्कस करेंगे। bunker convention के बारे में देखेंगे और टेक्नोलॉजीज देखेंगे क्या क्या अवेलेबल हैं इश्यूज को रिजॉल्व करने के लिए। तो टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है, तो जुड़े रहिएगा आखिर तक, आपको मदद करेगा। चलिए, तो सबसे पहले न्यूज़ क्या है, जैसे कि मैंने आपको बताया मॉरिशस में ऑयल स्पिल हो गया। अब ऑयल स्पिल मैंने आपको बताया जनरल सी प्रॉब्लम बन चुकी है, लेकिन ये वाला ऑयल स्पिल क्यों दुनिया को कंसर्न इसने किया, क्यों इसने हेडलाइंस बनाई? क्योंकि ये जो ऑयल स्पिल हुआ था, जैसे कि मैंने आपको बताया कि कोरल रीफ के साथ टकराने की वजह से शिप के ऑयल स्पिल हुआ। तो कोरल रीफ वाला रीजन वैसे भी आप सब जानते हैं कि काफ़ी सेंसिटिव रीजन होता है। तो ये एक्सीडेंट जो है इसने दो एनवायरमेंटली प्रोटेक्टेड मेराइन इकोसिस्टम्स के एरिया में जो है ये एक्सीडेंट हुआ, और एक था आपका Blue Bay Marine Park Reserve, इसको वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस बोला जाता है Blue Bay Marine Park Reserve को। तो यहाँ पर ये एक्सीडेंट हुआ जिसकी वजह से इसने ज़्यादा कंसर्न्स जो है कॉज कर दिया। अगर आप देख रहे हैं सैटेलाइट इमेजेस में कैसे दिखाया है कि कितना ज़्यादा जो है ऑयल स्पिल की वजह से एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन इस एरिया में हुआ है, ये आपको इमेज में यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो इसीलिए ये इतना ज़्यादा कंसर्न बना ये जो मॉरिशस का ऑयल स्पिल हुआ, because of the sensitivity of that area, environmental sensitivity of that area. अब कुछ और भी मेजर ऑयल स्पिल्स हुए हैं हाल ही के कुछ दिनों में। हाल ही के कुछ दिनों में नहीं हम कह सकते, मतलब जो समय में हम देखते हैं कि हाँ मेजर ऑयल स्पिल्स कौन से हुए हैं। तो सबसे एक इंपॉर्टेंट ऑयल स्पिल जो हुआ था वो था Persian Gulf War oil spill, और ये किसी एक्सीडेंट की वजह से नहीं हुआ था। ये जब गल्फ वॉर चल रहा था तो इराकी फोर्सेस ने नाइनटीन नाइंटी वन में ऑयल स्पिल कर दिया था। जो जितना इराक के पास ऑयल पड़ा था वो सारे का सारा उन्होंने समंदर में डाल दिया था, ठीक है, अराउंड तीन सौ अस्सी मिलियन गैलन्स। तो आप आइडिया लगा सकते हैं कितना ज़्यादा ऑयल था। वैसे ही एक दो हज़ार दस में ऑयल स्पिल इंसिडेंट हुआ, deep water horizon oil spill, जो गल्फ ऑफ मैक्सिको के आसपास हुआ, and it is considered as one of the largest known accident oil spill till now, ठीक है। दो हज़ार सोलह में यूनाइटेड स्टेट्स जियोलॉजिकल सर्वे और नासा की एक स्टडी ने यहाँ तक कहा कि जो दो हज़ार दस में गल्फ ऑफ मैक्सिको में ऑयल स्पिल हुआ उसकी वजह से उस एरिया में वाइड स्प्रेड शोरलाइन लॉस हुआ, ठीक है। तो काफ़ी मेजर ऑयल प्रॉब्लम था ये। अब हम बात करते हैं, न्यूज़ हमने डिस्कस कर ली, ठीक है, उसमें आपने देखा कि आपसे ज़्यादा से ज़्यादा पेपर में क्या पूछा जा सकता है कि which country was in news, वो भी स्टेट सर्विसेज टाइप एग्जाम में। अब हम बात करते हैं एडिशनल इन्फॉर्मेशन की जो हमें पता होनी चाहिए।
सबसे पहले क्या कारण है कि ये मेराइन ऑयल पोल्यूशन बढ़ता जा रहा है, ठीक है, जो ऑयल स्पिल्स हो रहे हैं वो बढ़ता जा रहा है। कारण नंबर एक, growing dependence on marine transportation. ठीक है, जब भी हम ट्रांसपोर्टेशन की बात करते हैं, ठीक है, अभी हम इनलैंड वाटरवेज भी बना रहे हैं, तो इनलैंड वाटरवेज को भी जब हम पढ़ते हैं तो उसके एक बेनिफिट में हम देखते हैं कि वाटर के थ्रू जो ट्रांसपोर्टेशन होता है that is cheaper, cheaper than railways, cheaper than roadways and cheaper than airways. Alright, तो सबसे चीप मोड ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है। और ऑयल एक ऐसी चीज़ है जिसको आप प्लेन में लेकर भी नहीं जा सकते इजीली, ठीक है, तो डिपेंडेंस मेराइन ट्रांसपोर्टेशन के ऊपर ही है। तो क्योंकि मेराइन ट्रांसपोर्टेशन के ऊपर डिपेंडेंस है तो अगर एक्सीडेंट होता है तो मेराइन एनवायरनमेंट भी पोल्यूट होगा, जाहिर सी बात है। दूसरी, offshore drilling, offshore drilling technologies develop हो चुकी हैं, ठीक है। ऑफशोर ड्रिलिंग आप सब जानते हैं, जो ड्रिलिंग आपके ओशन एरिया में जो शोर के ऊपर जो ड्रिलिंग होती है उसको कहा जाता है ऑफशोर ड्रिलिंग, ठीक है। तो इससे भी ड्रिलिंग आप कर रहे हैं तो ऑयल तो लीकेज तो होगा ही, तो वहां से भी पोल्यूशन बढ़ रहा है। नियर शोर रिफाइनिंग, रिफाइनरीज को शोर के पास लगाया जा रहा है, ठीक है, कोस्ट के ऊपर लगाया जा रहा है, वेस्टेजेस जो है वो वहां पर जा रही हैं। Street run off carrying waste oil from automobiles, automobile से वेस्ट निकलता है, बारिश आती है, अल्टीमेटली बारिश का पानी कहाँ जाएगा? मेराइन्स में, समंदर में, सीज में, तो ultimately it will lead to marine pollution. तो इसी वजह से मेराइन ऑयल पोल्यूशन एक इंक्रीजिंग कॉज बनता जा रहा है। अगर आप देखें, ये अगर दुनिया का नक्शा देखें तो आपको इजीली यहाँ पर ये सारे ऑयल लीक्स जो हैं देखने को मिलते हैं पूरे वर्ल्ड के अंदर। ये जितने भी काले आपको स्पॉट्स दिख रहे हैं, ब्लैक स्पॉट्स दिख रहे हैं, these are what, these are visible oil leaks on the world map. चलिए, अब वेरिएंस क्यों होता है, कहीं पर ऑयल स्पिल का इफेक्ट ज़्यादा होता है, कहीं पर ऑयल स्पिल का इफेक्ट कम होता है। सबसे पहले इसके ऊपर फर्क पड़ता है लोकेशन से और प्रॉक्सिमिटी से, ठीक है, कि क्या उसकी लोकेशन है ऑयल स्पिल की, कितनी और क्या उसकी प्रॉक्सिमिटी है शोर से। अगर वो शोर के पास यानी कि कोस्ट के पास अगर हो रहा है then it is more dangerous, then it is more dangerous if near coast, ठीक है, क्योंकि नियर कोस्ट जो आपके स्पीशीज होते हैं वो ज़्यादा होते हैं, ठीक है, तो वो ज़्यादा स्पीशीज को इम्पैक्ट करेगा, ठीक है। Quantity and composition of oil, कितनी क्वांटिटी ऑफ ऑयल है, अगर सिर्फ माइन्यूट सी क्वांटिटी है then nature can handle it. अगर लार्ज क्वांटिटीज हैं जैसे गल्फ ऑफ मैक्सिको और पर्शियन गल्फ जैसे एग्जांपल्स हैं, then it becomes very difficult to take care of that. Composition क्या है ऑयल का, जैसे अगर आप देखो जो क्रूड ऑयल होता है, जो क्रूड ऑयल होता है it takes more time साफ होने के लिए as compare to refined oil. It is more dangerous, crude oil is more dangerous than your refined oil. ठीक है, कौन से सीजन में आ रहा है ईयर के, बारिशों के समय आ रहा है, सर्दी गर्मी के समय आ रहा है, क्योंकि गर्मियों के समय में इवेपोरेशन भी होगा तो it will help in decomposition of that oil. Winters में ऐसा नहीं होगा। ओशन करंट्स की मूवमेंट किस तरफ है, वेदर कंडीशंस क्या हैं, और उस एरिया की डाइवर्सिटी कैसी है, और अफेक्टेड कम्युनिटीज़ उस रीजन में कितने तरह की हैं। अगर वहाँ पर ज़्यादा डाइवर्सिटी नहीं है, ज़्यादा कम्युनिटीज़ नहीं है तो इम्पैक्ट कम होगा। अगर वहाँ पर ज़्यादा डाइवर्सिटी है स्पीशीज़ की और ज़्यादा कम्युनिटीज़ हैं तो वहाँ पर इम्पैक्ट ज़्यादा होगा। चलिए, तो इफेक्ट्स ऑफ ऑयल स्पिल्स की जब हम बात करते हैं तो जैसे कि मैंने आपको बताया, क्रूड ऑयल जो स्पिल्स जो ज़्यादातर होते हैं, जो ओशन स्पिल्स होते हैं वो ज़्यादातर क्रूड ऑयल के होते हैं। ठीक है, ज़्यादा वॉल्यूम में भी होते हैं और ज़्यादा फ्रीक्वेंसी में भी होते हैं as compare to refined oil. ठीक है, अब ज़्यादा जो कंपोनेंट्स होते हैं क्रूड ऑयल के, ये ज़्यादातर डिसॉल्व नहीं होते वाटर में। अब जो डिसॉल्व हो जाते हैं वो जो जुवेनाइल, जो छोटे ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक होते हैं, क्योंकि वो वाटर के थ्रू उनकी बॉडी में चले जाते हैं and they start concentrating over there, causing them harmful effects. ये तो वो प्रोडक्ट्स हैं जो सॉल्यूबल हैं। ठीक है, जो इनसॉल्यूबल हैं, जो इनसॉल्यूबल कंपोनेंट्स हैं वो क्या करते हैं, वो वाटर के ऊपर एक स्टिकी लेयर बना लेते हैं, वाटर सरफेस के ऊपर एक स्टिकी लेयर बना लेते हैं, जिसकी वजह से एक तो फ्री डिफ्यूजन ऑफ गैसेस नहीं हो पाती, एडल्ट ऑर्गेनिजम्स क्लॉग होना शुरू हो जाते हैं, प्रॉपर ऑक्सीजन उन तक नहीं पहुंच पाता। ठीक है, सनलाइट जो अवेलेबिलिटी है वो घट जाती है वाटर बॉडी के अंदर, दस फोटोसिंथेसिस घट जाती है वाटर बॉडी के अंदर। तो ये एक शीट बना लेते हैं, स्लीक बना लेते हैं वाटर सरफेस के ऊपर जो इनसॉल्युबल कंपोनेंट्स होते हैं। ठीक है, अब जो रिफाइंड ऑयल के स्पिल्स होते हैं और जो स्पेशली शोर के करीब होते हैं, जहाँ पर मेराइन काफ़ी ज़्यादा अबंडेंट होती है, there it can cause you know huge disruption for a long period of time, क्योंकि डिकम्पोज करना बहुत मुश्किल हो जाता है। ठीक है, अब इंडिया की क्या प्रिपेयर्डनेस है ऑयल स्पिल्स को लेकर के, कि क्या हमारे यहाँ पर कोई लॉ है? नहीं, हमारे यहाँ पर कोई लॉ नहीं है। ठीक है, हमारे यहाँ पर एक एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन एक्ट है नाइनटीन एटी सिक्स का, हम उसी के आसपास घूम रहे हैं। क्या हमारे पास कोई कॉन्टीजेंसी प्लान है? हाँ, अभी हम एक देखेंगे, नेशनल एक्शन प्लान है हमारे पास। क्या हमने कोई इंटरनेशनल कन्वेंशन साइन की हुई है? bunker convention हमने साइन की हुई है, हम देखेंगे। ठीक है, चलिए, तो लॉ की जैसे मैंने आपको बताया कि कोई लॉ ऐसा स्पेसिफिक लॉ नहीं है जो सिर्फ ऑयल स्पिल्स को टारगेट कर रहा हो या उसके कॉन्सिक्वेंशियल एनवायरमेंटल डैमेज को टारगेट करने की कोशिश कर रहा हो। ये सारे इंसिडेंट्स हम environment protection act of nineteen eighty six के थ्रू ही इनको कवर कर लेते हैं। ठीक है, अगर कोई भी ऐसा एक्सीडेंट हो रहा है तो जनरली एफ I R launch कर दी जाती है ई पी ए के तहत और I P C के तहत, अगर वो एक्सीडेंट रैश नेविगेशन की वजह से हुआ हो, पाई जो आपका कैप्टन है शिप का उसकी गलती से हुआ हो, उसकी मिस्टेक से हुआ हो, तो उसके अगेंस्ट एफ I R दर्ज कर दी जाती है ई पी और I P C के तहत ही, कोई अलग से लॉ यहाँ पर नहीं है। लेकिन इंडिया के पास एक national oil spill disaster contingency plan है जिसको नाइनटीन नाइंटी सिक्स में बनाया गया था और इसको मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने रिलीज किया था नाइनटीन नाइंटी सिक्स में and ultimately it was updated in two thousand six. So very briefly let us see what is this national oil spill disaster contingency plan. तो national oil spill disaster contingency plan ने इंडियन कोस्ट गार्ड को ये मैंडेट दिया है कि वो स्टेट डिपार्टमेंट्स के साथ, मिनिस्ट्रीज के साथ, पोस्ट पोर्ट अथॉरिटीज के साथ और एनवायरमेंट एजेंसी के साथ कोऑर्डिनेट करेगा और उन्हें असिस्ट करेगा ऑयल स्पिल क्लीनिंग ऑपरेशन में। ठीक है, यहाँ तक कि इस पर्टिकुलर प्लान में ये भी बोला गया कि जितने भी इंडिया के मेजर पोर्ट्स हैं उनके पास बेसिक मिनिमम इक्विपमेंट्स जैसे कि इन्फ्लेटेबल बूम्स, ऑयल स्किमर्स, ये सब चीज़ें जो ऑयल स्पिल को कंट्रोल करने में काम आती हैं, ये सब होनी चाहिए। ठीक है, उसके बाद इस प्लान को एक बार दो हज़ार पंद्रह में भी रिवाइज किया गया ताकि कुछ इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को ये फुलफिल कर सके, जैसे कि online oil spill advisory system एक सेट किया गया और इस सिस्टम के सेट होने से इंडिया के पास कुछ ऐसी चीज़ें आ गई जिसने इंडिया को फ्यू कंट्रीज की लाइन में ला करके खड़ा कर दिया जिनके पास ये सिस्टम है। सबसे पहले इंडिया के पास एक इंडिजिनियसली डेवलप्ड कैपेबिलिटी है जिससे प्रेडिक्ट किया जा सके ट्रेजेक्टरी ऑफ ऑयल स्पिल्स, कि ऑयल स्पिल जो हुआ है वो कितना ज़्यादा स्प्रेड हो रहा है ओशन एरिया में और कैसे उसको रोका जा सकता है। ठीक है, एनवायरमेंटल सेंसिटिविटीज़ को मैप करता है कोस्टल जोन्स में। एरियल डिस्पर्सेंट स्प्रे सिस्टम है जिससे एरियली केमिकल्स डिस्प्ले स्प्रे किए जा सकें ऑयल के ऊपर ताकि उसको जल्दी से जल्दी जो है क्लीन किया जा सके। और regional oil spill contingency plans भी फैसिलिटेट ये पर्टिकुलर प्लान आपका करता है। ठीक है, तो ये सारे के सारे फीचर्स हैं जो आपसे सीधा के सीधे आपके prelims में पूछे जा सकते हैं। ठीक है, चलिए उसके बाद एक इंपॉर्टेंट कन्वेंशन जिसको bunker convention बोलते हैं, full name international convention on civil liability for bunker bunker oil pollution damage two thousand one. दो हज़ार एक की ये कन्वेंशन है, इंडिया ने इसको रेटिफाई किया दो हज़ार पंद्रह में। ठीक है, कई बार एग्जामिन में एग्जाम में सीधा सीधा ये स्टेटमेंट आ जाता है कि India ratified bunker convention since its inception in two thousand one. No, India ratified in two thousand fifteen. तो इस तरह की स्टेटमेंट्स में आपको कई बार फंसाने की कोशिश की जाती है, तो आपको याद रखना है कि इंडिया ने कब ये कन्वेंशन साइन किया और इस कन्वेंशन का मेनली जो पर्पस है वो ये है कि ये इंश्योर करे कि प्रॉपर मेजर्स लिए जा रहे हैं, प्रॉपर कंपनसेशन प्रोवाइड कराया जा रहा है अगर ऑयल स्पिल होता है इफेक्टेड कम्युनिटीज़ को, जो कम्युनिटीज़ कोस्टल एरियाज के आसपास रह रही हैं। ठीक है, चलिए अब लास्ट हमारा जो टॉपिक है जो हमें आज डिस्कस करना है that is available technological solution. सबसे पहले ऑयल ज़ेपर, ये एक बैक्टीरिया का कॉकटेल इसको माना जाता है, ये ऑयल के ऊपर फीड करता है and helps in degrading the hydrocarbons of cocktail of sorry your oil spill. ठीक है, ऑयल ज़ेपर वेरी फेमस, आपने इसके बारे में जरूर पढ़ा होगा। एक नया मेथड और टेक्नोलॉजी जो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहता है that is your nano sheets. Okay, nano sheets जो हैं ये फास्टर मेथड है और माना जाता है कि it can revolutionise revolutionise the you know process of oil spill cleanups. Okay, अब इसके बेनिफिट्स क्या हैं? सबसे पहले तो जो ये नैनो शीट्स होती हैं ये रिसाइकलेबल होती हैं, यानी कि आप इनको एक बार यूज़ करने के बाद दोबारा यूज़ कर सकते हैं। ये absorbs thirty three times their weight in oil. ठीक है, मतलब कि एक किलो की, अगर मैं जस्ट एग्जांपल ले रहा हूँ, इतना ज़्यादा वेट नहीं होता, अगर एक किलो की नैनो शीट है तो ये एक किलो की nano sheet thirty three K Gs oil जो है एब्जॉर्ब कर लेगी। ठीक है, one gram of nano sheet has the equivalent area as nearly five point five tennis courts, so a lot of surface for absorption. एक ग्राम नैनो शीट आप देखें five point five tennis courts का एरिया कवर कर लेती है, तो इतनी थिक होती है, इतनी थिन होती है, इतना लाइट वेट होता है, लेकिन एरिया बहुत ज़्यादा कवर कर लेती हैं। Saturated nanosheets can be simply heated in air for two hours for cleaning purpose. The absorbed oil burns off, leaving the nanosheets clean and free to absorb again. ये रिसाइकलिंग का इसका प्रोसेस है and they are easy to build and also affordable. तो ये सारे पॉइंट्स भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है एग्जाम में डायरेक्टली, और इनको आप सबको मेंस में भी अपने फॉर्डर पॉइंट्स की तरह यूज कर सकते हैं। तो चलिए बच्चों, इस पर्टिकुलर लेक्चर के लिए इतना ही। I hope आपको कुछ मज़ा आया होगा और आपने कुछ सीखा होगा। जो लोग पहली बार जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सेहत का ध्यान रखें। Thank you very much, all the best and bye bye.